हेलो क्लास, कक्षा बारहवीं के रसायन विज्ञान विषय में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे उपसहसंयोजन यौगिक का नामकरण। उपसहसंयोजी यौगिक के नामकरण में अनेक पद होते हैं। सबसे पहला है आयनों का नामकरण। सबसे पहले उस उपसहसंयोजी यौगिक का नामकरण में सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, आयन का नामकरण करेंगे। दूसरा में हम लोग क्या करेंगे, संकुल धन आयन। पहला क्या करना है, पहला उपसहसंयोजी यौगिक के नामकरण में आयनों का नामकरण, उसके पश्चात दूसरा में है संकुल धन आयन, संकुल ऋण आयन, संकुल धन आयन, संकुल ऋण आयन का नामकरण का नामकरण। तीसरा में क्या करना है, तीसरा में लिगेंड का नामकरण। ठीक, देखो लिगेंड के नाम, पहला है आयनों का नामकरण, दूसरा संकुल धनायन संकुल ऋणायन का नामकरण, तीसरा है लिगेंड का नामकरण। लिगेंड आपके तीन तरीके से हो सकते हैं। पहला लिगेंड आपका ऋणात्मक हो सकता है, दूसरा लिगेंड जो है आपका धनात्मक हो सकता है, और तीसरा लिगेंड जो है आपका उदासीन हो सकता है। ठीक, उसके पश्चात क्या करना है, हमने आयन का नामकरण कर लिया है। जो आयन है वो कैसा है, मतलब जो संकुल है वो कैसा है उसका नामकरण, उसके बाद संकुल धनायन का नामकरण, उसके बाद लिगेंड का नामकरण, और चौथा आता है केंद्रीय धातु आयन का नामकरण। इन सभी पदों को अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे और ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तो हम किसी भी यौगिक का नामकरण, किसी भी उपसहसंयोजी यौगिक का नामकरण कर सकते हैं। सबसे पहला है आपका आयनों का नामकरण। आपको ये पहचानना है जो संकुल है वो कौन सा संकुल है। तो चलिए इसको समझते हैं आयनों का नामकरण को। मान लेते हैं उदाहरण में है, दिया है आपका C O N H three C L three, ठीक, ऐसा दिया है, और इधर दिया है आपका K four F E C N six, ठीक, ये बड़ा वाला कोष्टक है, ऐसा दिया है। तो आपको ये पता करना है कि जो संकुल है वो धनायन है कि ऋणायन है। सबसे पहले कोई भी कोई भी यौगिक दिया होगा तो उसमें आपको सबसे पहले ये पता करना है कि जो आपका यौगिक है वो कैसा है, धनायन वाला है कि ऋणायन वाला है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्लोरीन जो है माइनस चार्ज रखता है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऐसा दिया है कुछ एन एच थ्री और यहाँ पे बड़ा वाला कोष्टक है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे क्या है सी एल थ्री है। हमें पता है क्लोरीन जो है माइनस चार्ज रखता है, यहाँ पे तीन क्लोरीन है तो थ्री माइनस चार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पे थ्री माइनस चार्ज है तो इसी को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री प्लस चार्ज आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे इस संकुल में क्या आ गया है, प्लस चार्ज है, तो इसका मतलब संकुल कैसा है आपका, धन आयन वाला है, संकुल धन आयन है। ये जो संकुल है ये उदाहरण कैसा है, संकुल धन आयन का। यहाँ पे ये संकुल कैसा है, धन आयन है। अब यहाँ पे देखो के फोर है, तो हमें पता है पोटेशियम जो होता है प्लस चार्ज रखता है। पोटेशियम कौन सा चार्ज रखता है, प्लस चार्ज। के फोर है, इसका मतलब यहाँ पे फोर प्लस चार्ज आ जाएगा, फोर क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज। तो इस फोर प्लस चार्ज को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे देखो, इस फोर, फोर प्लस चार्ज को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, इस संकुल में फोर माइनस चार्ज आ जाएगा, ठीक। इसको बैलेंस करने के लिए इसमें फोर माइनस चार्ज आ जा-, आ जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे जो आपका संकुल है वो कैसा है, माइनस चार्ज है, तो संकुल ऋणायन है। संकुल कैसा है, ऋणायन। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले पहचानना है कि जो आपका संकुल जो यौगिक दिया है उसमें जो संकुल है, संकुल ये, ये प्लस चार्ज वाला है कि माइनस चार्ज वाला है। आईयूपीएसी नामकरण में सबसे पहले हमें क्या करना है, उस, उसके यौगिक को हमें पहचानना है कि वो धन आयन वाला है कि ऋणायन वाला है। तो हमें यहाँ पे पता चल गया, बाहर का जो है क्लोरीन माइनस चार्ज रखता है, तो क्लोरीन माइनस चार्ज प्लस यहाँ पे थ्री माइनस चार्ज आ जाएगा, तो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे थ्री प्लस चार्ज आ जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे पोटेशियम फोर है, तो हमें पता है पोटेशियम प्लस चार्ज रखता है, तो यहाँ पे फोर है, तो एक जो पोटेशियम है, एक जो होता है ये रखता है, एक प्लस चार्ज रखता है, तो चार पोटेशियम है, तो यहाँ पे चार प्लस चार्ज रखेंगे, है ना। तो यहाँ पे फोर प्लस चार्ज आ गया है, तो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे फोर माइनस चार्ज आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें ये पता चल गया है जो संकुल है वो ऋणायन है और संकुल जो है धन आयन है, ठीक। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आयनों का नामकरण। सबसे पहले हमें संकुल पहचानेंगे, धन आयन है कि ऋणायन है। संकुल कोई भी हो, संकुल चाहे धन आयन हो, संकुल चाहे ऋणायन हो, संकुल कोई सा भी हो, आयनों के नामकरण में सबसे पहले हम लोग धन आयन का नाम लिखेंगे। संकुल धन आयन हो या फिर संकुल ऋणायन हो, आयनों के नामकरण में सबसे पहले हम लोग धन आयन को लिखेंगे। यहाँ पे देखो संकुल धन आयन वाला है और ये है आपका संकुल ऋणायन वाला, तो इसमें से धन आयन कौन सा है, यहाँ पे है आपका, आपका जो संकुल है वो खुद धन आयन वाला है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे संकुल का नाम लिखेंगे, इस संकुल में जो जो है उसका नाम पहले लिखेंगे, उसके पश्चात यहाँ पे आएगा आपका ऋणायन, ठीक।
उसके पश्चात क्या है, आयनों के नामकरण में सबसे पहले धन आयन का नाम लिखा जाता है। उसके बाद इस वाले उदाहरण में देखिए, यहाँ पे धन आयन कौन सा है, ये जो है यहाँ पे जो दिख रहा है कि फोर प्लस चार्ज, ये आपका धन आयन है। तो यहाँ पे धन आयन, उसके पश्चात कोष्टक में कौन सा वाला है, ऋण आयन वाला है, तो ये हो जाएगा आपका संकुल ऋण आयन। ठीक, यहाँ पे नामकरण नहीं हो रहा है, इस तरीके से नाम को लिखा जाएगा उसके बारे में बताया जा रहा है। तो सबसे पहले हमने देखा, सबसे पहले क्या करना है, उपसहसंयोजी यौगिक के नामकरण में हमें संकुल को पहचानना है। जो संकुल दिया है वो धन आयन वाला है कि ऋण आयन वाला है। उसके पश्चात आयनों का नामकरण। आयनों के नामकरण में क्या है, यहाँ पे देखिए आईयूपीएसी नामकरण में पहला आता है आयनों का नामकरण। संकुल चाहे धन आयन हो या संकुल ऋण आयन हो, दोनों में ही धन आयन का नाम पहले लिखा जाता है। दोनों में ही किसका नाम पहले लिखा जाएगा, धन आयन का नाम पहले लिखा जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखो क्लोरीन माइनस चार्ज है, तो यहाँ पे जो संकुल हो जाएगा आपका प्लस चार्ज वाला होगा, ये आपका संकुल प्लस चार्ज वाला है, और यहाँ पे ये प्लस चार्ज वाला है तो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे माइनस चार्ज आ जाएगा, तो यहाँ पे ये माइनस चार्ज वाला है, तीन है तो यहाँ पर भी तीन। तो यहाँ पे जो संकुल है आपका माइनस चार्ज वाला है, संकुल ऋणायन है, और यहाँ पे संकुल धन आयन है। संकुल धन आयन हो या संकुल ऋणायन हो, दोनों में ही धन आयन का नाम पहले लिखा जाएगा। तो इसमें से धन आयन कौन सा है आपका, धन आयन ये वाला है, तो पहले हो जाएगा संकुल धन आयन। उसके पश्चात क्या है, संकुल धन आयन कोष्टक के अंदर में है तो कोष्टक के अंदर में लिख लिए। उसके बाद बाहर में क्या है, क्लोरीन माइनस चार्ज रखता है, ये ऋणायन वाला है, तो इसके बाद ऋणायन का नाम लिखा जाएगा। इस तरीके से लिखा जाएगा, अभी नाम को हम लोग लिख नहीं रहे ना। उसके बाद क्या है, सबसे पहले किसका नाम लिखा जाना है, धन आयन का, तो पहले लिखो धन आयन। धन आयन के बाद कोष्टक के अंदर में है, बड़े वाले कोष्टक के अंदर में क्या है, ये क्या, कौन सा चार्ज रखा है, माइनस, तो ये क्या है, संकुल ऋणायन है, तो इस तरीके से संकुल ऋणायन आएगा। ठीक, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पर भी धन आयन पहले लिखा गया है, यहाँ पर भी धन आयन को ही पहले लिखा गया है। संकुल धन आयन हो, संकुल ऋणायन हो, दोनों में ही दोनों में ही धन आयन का नाम पहले लिखा जाता है। ठीक, यहाँ से समझ में आ गया। देखो अब जो कोष्टक के बाहर में रहेगा, जैसे कि कोष्टक के बाहर में यहाँ पे क्या है, क्लोरीन, क्लोरीन के तीन है, क्लोरीन तीन है ना, तीन क्लोरीन बाहर में लिखा है, तो इसका यहाँ पे अब जो कोष्टक में बाहर में लिखा रहेगा उसकी संख्या बताने की हमें ज़रूरत नहीं होती। जैसे कि यहाँ पे तीन क्लोरीन है तो यहाँ पे थ्री क्लोरो ऐसा करके हम लोग नहीं लिखेंगे। यहाँ पर कोष्टक के बाहर में जो लिखा रहेगा उसकी संख्या बताने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पर भी जो पोटेशियम है कोष्टक के बाहर में लिखा है, बड़ा वाला कोष्टक के बाहर में लिखा है ना, तो यहाँ पे कितना धन आयन है, एक है, दो है, तीन है, चार है, कितना है, उसकी संख्या बताने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हमने देखा आयनों का नामकरण। सबसे पहले हमें ये बता समझना है कि जो संकुल दिया है वो प्लस चार्ज वाला है या फिर ऋण माइनस चार्ज वाला है। सबसे पहले हमें संकुल के नामकरण में प्लस चार्ज को पहचानना है और माइनस चार्ज को। संकुल जो है कौन सा चार्ज वाला है, उसके पश्चात उसके पश्चात आयनों का नामकरण करना है। तो आयनों का नामकरण में सबसे पहले धन आयन का नाम लिखा जाएगा, चाहे संकुल प्लस चार्ज वाला हो या फिर संकुल माइनस चार्ज वाला हो। सबसे पहले धन आयन का नाम पहले लिखेंगे। संकुल धन आयन पहले लिखा है, उसके बाद ऋण आयन है, उसके इसमें भी धन आयन का नाम ही पहले लिखा है, उसके बाद संकुल ऋण आयन है, तो ठीक धन आयन का नाम पहले लिखेंगे। उसके बाद इसमें एक और चीज़ ध्यान देने वाली है, जो कोष्टक के बाहर में लिखा रहेगा उसकी संख्या बताने की हमें ज़रूरत नहीं है। जो कोष्टक के बाहर में लिखा रहेगा उसकी संख्या बताने की ज़रूरत नहीं है। तो पहला, पहले रूल के बारे में हमने समझ लिया आयनों का नामकरण किस तरीके से करना है। उसके बाद दूसरा रूल को देखते हैं। तो दूसरा रूल क्या है आपका, संकुल धन आयन संकुल ऋण आयन का नामकरण। पहला रूल है संकुल, पह, पहला रूल के बारे में देखा, अब दूसरा रूल है संकुल धन आयन संकुल ऋण आयन का नामकरण। दूसरा रूल क्या है, संकुल धन आयन संकुल ऋण आयन का नामकरण। तो हमने तो संकुल पहचान लिया है, कौन सा संकुल है इसको हम लोग पहचान लेंगे, है ना। संकुल धन आयन या संकुल ऋण आयन में लिगेंड का नाम पहले लिखा जाता है, फिर केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखा जाता है। ठीक, संकुल धन आयन हो या संकुल ऋण आयन हो, दोनों ही संकुल में किसका नाम पहले लिखा जाएगा, लिगेंड का नाम पहले लिखा जाएगा, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखा जाएगा। ठीक, तो दूसरे रूल के बारे में समझा हमने, उदाहरण में देखते हैं इसको। जैसे कि यहाँ पे देखो संकुल धन आयन है, यहाँ पे संकुल ऋण आयन है। संकुल धन आयन हो चाहे संकुल ऋण आयन हो, दोनों में ही पहले किसका नाम लिखा जाएगा, लिगेंड का। दोनों में पहले किसका नाम लिखा जाएगा, लिगेंड का। तो इसमें से लिगेंड कौन सा है, जो कोष्टक के अंदर में है, जो छोटा वाला कोष्टक के अंदर में है वो क्या है आपका लिगेंड। यहाँ पे जो छोटा वाला कोष्टक के अंदर में है वो क्या है आपका लिगेंड। सी एन यहाँ पे लिगेंड है, यहाँ पे एन एच लिगेंड है, क्योंकि ये दोनों ही कोष्टक के अंदर में है। ठीक, तो यहाँ पे ये आपका लिगेंड है, तो पहले संकुल धन आयन हो संकुल ऋण आयन हो, दोनों में ही पहले क्या लिखा जाएगा, लिगेंड। उसके पश्चात किसका नाम लिखा जाएगा, केंद्रीय धातु आयन का नाम, केंद्रीय धातु आयन का नाम। ठीक, उसके पश्चात देखो हमने, हम लोग पहले धनायन को लिख लेंगे यहाँ पे, उसके बाद जो कोष्टक है, जो संकुल बना है आपका, संकुल ऋणायन है, तो उसमें भी पहला किसका नाम लिखा जाएगा, लिगेंड का नाम, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम। ठीक, इसके सामने में क्या आएगा, धनायन का नाम आ जाएगा, तो यहाँ पे धनायन लिख लो। इसके बाद में किसका नाम आ जाएगा, ऋणायन का नाम आ जाएगा, इसको लिख लो। ठीक, तो दूसरे रूल के बारे में समझा हमने, अगर आपका संकुल धन आयन है तो उसमें लिगेंड का नाम पहले आएगा, उसके बाद केंद्रीय धातु आयन का नाम आएगा। अगर आपका संकुल ऋण आयन है तो उसमें भी पहले लिगेंड का नाम आएगा, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम आएगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, दूसरे रूल में एक और चीज़ है, यहाँ देखिए, संकुल धन आयन हो या संकुल ऋण आयन हो, दोनों में ही लिगेंड का नाम पहले लिखा जाता है, फिर केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखा जाता है। यहाँ पर केंद्रीय धातु आयन का नाम ऑक्सीकरण संख्या सहित लिखा जाता है। जो केंद्रीय धातु आयन है उसका नाम हम लोग लिखेंगे तो उसमें ऑक्सीकरण उसकी संख्या को भी लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे इस उदाहरण को देखिए, यहाँ पे क्या है, कोबाल्ट है, N H three six three plus ion C L three है। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, जैसे कि यहाँ पे धनायन का नाम तो पहले लिखेंगे, धनायन का नाम तो पहले क्या है, ये संकुल ही है, वही खुद धनायन है, तो संकुल धनायन का नाम पहले, उसके बाद ऋणायन का नाम। उसके पश्चात जो आपका संकुल है, संकुल धनायन अगर ये है या फिर संकुल ऋणायन है, कोई भी है, तो उसमें लिगेंड का नाम पहले, उसके बाद केंद्रीय धातु आयन का नाम, उसके पश्चात यहाँ पे ऋणायन लिखा है तो यहाँ पे ऋणायन को लिख लीजिए, है ना। उसके पश्चात यहाँ पे ध्यान दीजिए, लिगेंड का नाम तो लिख लेंगे, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम हम लोग जब लिखेंगे तो वहाँ पे उसकी ऑक्सीकरण संख्या को भी लिखना पड़ेगा। यहाँ पे लिगेंड आ गया, लिगेंड के पश्चात केंद्रीय धातु आयन आ गया। केंद्रीय धातु आयन कौन सा है, यहाँ पे कोबाल्ट है। मान लेते हैं कोबाल्ट की ऑक्सीकरण संख्या तीन है, तो यहाँ पे उसकी ऑक्सीकरण संख्या तीन है, ऐसा करके हमें दर्शाना पड़ेगा। ठीक, लिगेंड केंद्रीय धातु आयन, उसके पश्चात यहाँ पे केंद्रीय धातु आयन की ऑक्सीकरण संख्या जितनी होगी उसको हमें यहाँ पे दर्शाना पड़ेगा, और उसको हम लोग रोमन अंक में लिखते हैं। रोमन अंक ये है, एक को हम लोग ऐसा लिखते हैं, दो को ऐसा लिखते हैं, तीन को ऐसा, ये सभी आपके रोमन अंक हैं। ठीक, तो इसी तरीके से रोमन अंक में उसकी ऑक्सीकरण संख्या को लिखना पड़ेगा। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ये संकुल क्या है, संकुल ऋणायन है, तो इसमें, इसमें भी पहले हम लोग धनायन का लिखेंगे, उसके बाद ऋणायन को। तो यहाँ पे जो संकुल बना है ऋणायन में क्या क्या है, जो ऋणायन यहाँ पे ये है, ऋणायन संकुल है, उसमें पहला लिगेंड का नाम लिखा जाएगा, सी एन यहाँ पे लिगेंड है, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखा जाएगा, केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे। ठीक, उसके पश्चात क्या है, केंद्रीय धातु आयन का नाम उसकी ऑक्सीकरण संख्या सहित लिखेंगे। यहाँ पे ऑक्सीकरण संख्या जितनी भी होगी उसको यहाँ पे लिखेंगे, वो भी कौ-, किस कौन से वो में, रोमन अंक में। ठीक, तो दूसरा हमने देख लिया संकुल धन आयन, संकुल ऋण आयन का नाम किस तरीके से होता है। संकुल धन आयन हो चाहे संकुल ऋण आयन हो, दोनों में ही केंद्र लिगेंड का नाम पहले लिखा जाएगा, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम उसके ऑक्सीकरण संख्या सहित लिखेंगे और ऑक्सीकरण संख्या रोमन अंक में लिखी जाएगी। उसके पश्चात तीसरा रूल है आपका लिगेंड का नामकरण। तो तीसरा रूल क्या है आपका लिगेंड का नामकरण। तो आपका जो लिगेंड है वो तो ऋणात्मक भी हो सकता है, धनात्मक भी हो सकता है, उदासीन भी हो सकता है। ठीक, जो आपका लिगेंड है वो तो ऋणात्मक भी हो सकता है, धनात्मक भी हो सकता है, उदासीन भी हो सकता है। मान लेते हैं अगर आपका लिगेंड जो है ऋणात्मक है, जैसे कि साइनाइड, साइनाइड क्या है, एक ऋणात्मक लिगेंड है। तो मान लेते हैं अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक है तब वहाँ पे क्या लगाएंगे, अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक है तो लिगेंड के नाम के अंत में ओ लगा देना है। जैसे कि यहाँ पे साइनाइड आपका क्या है, लिगेंड है, साइनाइड, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये एक ऋणात्मक लिगेंड है तो यहाँ पे साइनाइडो आ जाएगा। ठीक, अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक है तब क्या करना है, ओ लगा देना है। क्या किसके, अगर लिगेंड आपका ऋणात्मक है तो लिगेंड के नाम के अंत में क्या लगाना है, ओ लगाना है। चलो इसको ध्यान से समझते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीसरा रूल हम लोग देख रहे हैं लिगेंड का नामकरण। तो अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक है तो ऋणात्मक लिगेंड में नाम के में क्या करते हैं, यदि ऋणायन के नाम के अंत में, अगर अगर आपका ऋणायन के नाम के अंत में ये आ रहा है I D E I T E eight आ रहा है तो उसमें ई हटा करके ओ जोड़ देते हैं। मतलब ये है कि अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक है, जैसे कि एच टू माइनस, यह आपका लिगेंड है जो कैसा है, ऋणात्मक है, तो उसके नाम के अंत में हम लोग क्या लगा देंगे, ओ लगा देंगे। ठीक, अगर लिगेंड आपका ऋणात्मक है तो उसके नाम के अंत में, जैसे कि ये थायो है या फिर सल्फाइड है, तो ये क्या हो जाएगा, सल्फाइडो हो जाएगा। ये क्या है, एमिड होता है, इसका एमिड होता है। ठीक, तो जब ये ऋणात्मक लिगेंड हमें पता है तो इसमें क्या हो जाएगा, इमिडो हो जाएगा नामकरण में। एस ओ थ्री है, सल्फाइड होता है, हमें पता है इसका सल्फाइड होता है, लेकिन जब नामकरण करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सल्फाइटो हो जाएगा। ओ जोड़ रहे हैं, देखो सभी में क्या आ रहा है, ओ आ रहा है। उसी तरीके से हमने यहाँ पे देखा अगर लिगेंड ऋणात्मक है तो नामकरण के अंत में ओ जोड़ दिया जाता है। नामकरण के अंत में क्या जोड़ दिया जाता है, ओ जोड़ दिया जाता है। मान लेते हैं अगर आपका जो लिगेंड है वो हैलोजन ग्रुप से लिया गया है, हैलोजन ग्रुप भी में हैलोजन ग्रुप भी माइनस चार्ज रखते हैं, लेकिन यहाँ पे उसके लिए क्या करेंगे, अगर आपका जो लिगेंड है वो हैलोजन ग्रुप से लिया गया है, जैसे कि फ्लोरीन, फ्लोरीन आपका हैलोजन ग्रुप का लिगेंड है, फ्लोरीन क्या है, हैलोजन ग्रुप का है ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जब आपका लिगेंड हैलोजन ग्रुप का हो, जब आपका लिगेंड क्या है, हैलोजन ग्रुप का हो, तो वहाँ पे क्या लगाएंगे, ईडो लगाएंगे।
फ्लोरीन है इसका, तो वहाँ पे ऋणात्मक लिगेंड में लास्ट में क्या लगाना है, ओ लगाना है, है ना। तो यहाँ पे फ्लूओरो लगा दिए हैं हम लोग, लेकिन हमें पता है भाई फ्लोरीन तो आपका हैलोजन ग्रुप का शब्द है, हैलोजन ग्रुप का जो सॉरी हैलोजन ग्रुप का तत्व है, है ना। तो यहाँ पे हम लोग फ्लूओरो ना लिख करके फ्लोरिडो लिखेंगे, फ्लूओरो ना लिख करके क्या लिखेंगे, फ्लोरिडो, क्योंकि हैलोजन ग्रुप का जो तत्व होगा, अगर उस तत्व का लिगेंड बना हुआ है, अगर हैलोजन ग्रुप आपका लिगेंड के रूप में काम कर रहा है, तो वहाँ पे, वहाँ पे, वहाँ पे क्या लगाना है, ईडो लगाना है। क्या लगाना है, ईडो। वहाँ पे ओ ना लिख करके क्या लगाएंगे, ईडो। जैसे कि फ्लोरीन है तो यहाँ पे फ्लोरो ना लिख करके फ्लीरो, फ्लोरिडो लिखे हैं। जैसे कि ब्रोमो, ब्रोमीन है तो यहाँ पे ब्रोमो ना लिख करके ब्रोमीडो लिखे हैं। जैसे कि आपका आयोडो है तो यहाँ पे आयोडो ना लिख करके आयो डी ईडो लिखे हैं, आयो ईडो लिखे हैं, ठीक है। फ्लोरीन अगर हैलोजन ग्रुप का, अगर हैलोजन ग्रुप लिगेंड के रूप में काम कर रहा है तो वहाँ पे नाम के अंत में ईडो जोड़ेंगे, नाम के अंत में क्या जोड़ेंगे, ईडो, ठीक। यहाँ पे समझ में आ गया। अगर आपका लिगेंड है, अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक लिगेंड है तो उसमें, उसमें नाम के अंत में क्या लगाते हैं, ओ लगाते हैं। अगर आपका लिगेंड जो है हैलोजन ग्रुप का है तो उसके नाम के अंत में ईडो लगाते हैं, ठीक। तो लिगेंड के नामकरण में हमने पहले के बारे में देख लिया, अगर लिगेंड ऋणात्मक हो तो कैसा करना है, अगर लिगेंड आपका धनात्मक है तब कैसा करना है। अगर आपका लिगेंड जो है ऋणात्-, धनात्मक है तो धनात्मक लिगेंड के नाम के अंत में क्या लगाना है, आई ई यू एम, मतलब ई एम जोड़ देना है। अगर आपका लिगेंड, जो आपका लिगेंड दिया हुआ है वो क्या है, धनात्मक है, तो उसमें क्या जोड़ देना है, ई एम जोड़ देना है। जैसे कि एन ओ प्लस चार्ज है तो इसमें, इसमें क्या हो जाएगा, ये लिगेंड जो है आपका धनात्मक है तो यहाँ पे नाइट्रोसिलियम हो जाएगा। और N O two plus charge है तो या, ये भी एक आपका एक धनात्मक लिगेंड है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइट्रोनियम हो जाएगा। देखो क्या लग रहा है, लास्ट में ई एम जुड़ा रहा है, है ना, तो धनात्मक लिगेंड के लास्ट में ई एम जोड़ देते हैं, ठीक। उसके पश्चात है आपका, अगर लिगेंड आपका उदासीन हो तब कैसे करना है। अगर लिगेंड उदासीन हो तो उसमें कुछ, कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। उदासीन लिगेंड को नामित कर, करने उनके नाम के अंत में वर्णमाला के किसी विशेष अक्षर का होना अनिवार्य नहीं है, ठीक है। एन एच थ्री को एमीन कहते हैं तो एमीन ही लिखेंगे, एच टू ओ को एक्वा कहेंगे एक्वा ही लिखेंगे, सी ओ को कार्बोनिल लिखेंगे, एन ओ को नाइट्रोसिल लिखेंगे। यहाँ पे कुछ, यहाँ पे ईडो ओ इनो कुछ भी जोड़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। बस आपको एक काम करना है कि लिगेंड के नामकरण के लिए आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे क्या क्या लिखा है, एक बार उसको देख लेना है। जैसे कि थायो को सल्फाइडो लिखेंगे, एन एच टू को इमिडो लिखेंगे, एक बार आपको पढ़ लेना है। धनात्मक लिगेंड को, ऋणात्मक लिगेंड को और उदासीन लिगेंड, इसको एक बार पढ़ लेना है, ठीक है। हमने यहाँ पे देखा लिगेंड का नामकरण किस तरीके से करना है। ऋणात्मक लिगेंड है तो किस तरीके से नाम लिखना है, धनात्मक लिगेंड है तो किस तरीके से नाम लिखना है, उदासीन लिगेंड है तो किस तरीके से नाम लिखना है। अगर आपका लिगेंड दो, एक एक से अधिक है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तब कैसे करना है? अगर आपका लिगेंड क्या है, दो से अधिक है, तब कैसे लिखना है? जैसे कि यहाँ पे देखो, लिगेंड कितना दिया है, छः दिया है, तो उसके लिए क्या करेंगे? लिगेंड पाँच अगर दे दिया है तो उसके लिए क्या करेंगे? अगर लिगेंड जो है आपका एक, दो, एक से अधिक है, दो, तीन, चार, पाँच, छः है, तब कैसे क्या करेंगे? तो समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। अगर लिगेंड आपका दो या दो से अधिक है, एक ही प्रकार के लिगेंड है और उसकी संख्या क्या है, अधिक है, तब कैसे करेंगे? यदि लिगेंड क्या है, अगर लिगेंड आपका दो है तब क्या लगाएंगे, डाई। अगर लिगेंड तीन है तब क्या लगाएंगे, ट्राई। अगर लिगेंड चार है तब क्या लगाएंगे, टेट्रा। अगर लिगेंड पाँच है तो क्या लगाएंगे, पेंटा। लिगेंड छः है तो क्या लगाएंगे, हेक्सा। अगर एक ही प्रकार का लिगेंड क्या है, एक से अधिक दिया हुआ है, संकुल में एक ही प्रकार के लिगेंड एक से अधिक संख्या में उपस्थित हो तो उनके नाम के पूर्व संख्या सूचक शब्द जोड़ा जाता है। मतलब उस उस लिगेंड के नाम के पहले हम लोग di, tri, tetra, penta, hexa लगाएंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे कोबाल्ट आपका केंद्रीय धातु आयन है, एन एच थ्री आपका लिगेंड है, तो एन एच थ्री की संख्या एक ही प्रकार के लिगेंड है, एन एच थ्री एक ही एक ही प्रकार का लिगेंड है जिसकी संख्या छः है, तब यहाँ पे हम लोग क्या लगाएंगे हैं, हेक्सा। क्या लगाए हैं, हेक्सा। अगर ये पाँच होता तब हम लोग क्या लगाते, पेंटा। ठीक, हेक्सा छः है तो हेक्सा, पाँच है तो पेंटा, चार है तो टेट्रा, तीन है तो ट्राई और दो है तो डाई। ठीक, अगर एक ही प्रकार का लिगेंड की संख्या एक या एक से अधिक है, मतलब दो, तीन, चार, पाँच, छः, अगर आपका एक ही प्रकार के लिगेंड की संख्या एक से अधिक है तब हम di, tri, tetra, penta, hexa जोड़ते हैं। ठीक, किसके पहले जोड़ेंगे और जो लिगेंड है उस नाम के पहले जोड़ेंगे। देखो यहाँ पे लिगेंड आपका है एमीन, तो एमीन के पहले हेक्सा जोड़े हैं ना, लिगेंड के नाम के पहले क्या जोड़ेंगे, उस शब्द को जोड़ेंगे। ठीक, अगर ये होता है कि लिगेंड आपका अलग-अलग प्रकार के हैं, एक ही लिगेंड, जैसे कि यहाँ पे एक ही प्रकार का लिगेंड छः था, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, अलग-अलग प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हैं आपकी संकुल यौगिक में, तब कैसे करेंगे? जैसे कि यहाँ पे देखो, लिगेंड के नाम लिखने का क्रम, संकुल में एक से अधिक प्रकार के लिगेंड उपस्थित होने पर लिगेंड के नाम अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में लिखा जाता है। जैसे कि यहाँ पे देखो, C O N H three C L N O two C L, यहाँ पे एक दो तीन, तीन प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हैं। तब अगर एक से अधिक प्रकार के लिगेंड है तब क्या करेंगे? अगर एक से अधिक प्रकार के लिगेंड है तो उस लिगेंड का नाम पहले लिखेंगे जो अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है। जैसे कि यहाँ पे है आपका एमीन है, क्लोरो है, नाइट्रो है, तो एमीन, क्लोरो, नाइट्रो, हमें पता है ए एमीन है तो ए इसका एमीन है, क्लोरो है, नाइट्रो है। तो हमें पता है ए जो होता है अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है, तो कौन से लिगेंड का नाम पहले आएगा? एमीन का नाम पहले आएगा, उसके बाद क्लोरो। हमें पता है एक सी जो है एन से पहले आता है, तो इस कारण क्लोरो को लिखेंगे, उसके पश्चात नाइट्रो आएगा। ठीक, अगर एक से अधिक प्रकार के लिगेंड आपके संकुल में उपस्थित है तो जिस जो लिगेंड अंग्रेजी वर्णमाला में पहले, जो लिगेंड का नाम अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है उसका नाम पहले आएगा। ठीक, उसके पश्चात है आपका केंद्रीय धातु आयन का नामकरण। केंद्रीय धातु आयन का नामकरण करना है तो यहाँ पे देखिए केंद्रीय धातु आयन का नामकरण में देखिए, अगर संकुल आपका ऋणायन वाला है, संकुल कैसा है? ऋणायन वाला। कौन सा वाला है? जैसे कि हाँ, ये आपका संकुल है और ये कैसा है? ऋणायनिक वाला है। संकुल अगर आपका ऋणायन वाला है तो वहाँ पे जो केंद्रीय धातु आयन होगा, वहाँ पे जो केंद्रीय धातु आयन होगा उसका नाम लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपका फेरस है तो यहाँ पे फेरस का नाम लिखेंगे, है ना। उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन के नाम के बाद में एट लगाएंगे। क्या लगाएंगे? एट लगाएंगे। अगर आपका संकुल ऋण आयन है तो वहाँ पे केंद्रीय धातु आयन का जब हम लोग नाम लिखेंगे, केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो यहाँ पे क्या करेंगे, जैसे कि पहले तो धन आयन का नाम है तो धन आयन को यहाँ पे लिखेंगे, उसके पश्चात क्या है, फेरस है, है ना। तो मैंने बताया था जब हम लोग इस संकुल का नामकरण करेंगे तो सबसे पहले लिगेंड का नाम आएगा। सबसे पहले किसका नाम आएगा? लिगेंड का नाम। उसके पश्चात लिखा जाता है आपका केंद्रीय धातु आयन का नाम, है ना। तो यहाँ पे केंद्रीय धातु आयन आपका फेरस है, तो फेरस है ना। तो अभी मैंने बताया अगर आपका संकुल ऋण आयन है तो वहाँ पे केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो वहाँ पे जो आपका केंद्रीय धातु आयन है उसके नाम के अंत, अंत में क्या लगाएंगे? एट लगाएंगे। क्या लगाएंगे? एट लगाएंगे। जैसे कि ये फेरस है तो यहाँ इसको फेरस ना लिख करके क्या लगाएंगे? एट, फेरेट। उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन की जितनी ऑक्सीकरण संख्या होगी, एक है, दो है, तीन है, जितनी भी ऑक्सीकरण संख्या होगी उसको रोमन अंक में लिखेंगे। ठीक, एक बार फिर से इसको समझते हैं। तो हाँ, उसके पश्चात जैसे कि मैंने बताया यहाँ पे इस तरीके से फेरेट, उसके बाद ऑक्सीकरण संख्या, अगर संकुल ऋण आयन है तो लास्ट में आपको आयन भी जोड़ना है। क्या जोड़ना है? आयन।
ठीक, अगर संकुल ऋण आयन है तो उसमें केंद्रीय धातु आयन का नामकरण करते समय हम लोग केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे और नाम के अंत में एट लगाएंगे। उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन की जितनी ऑक्सीकरण संख्या होगी उसको रोमन अंक में लिखेंगे। अगर संकुल ऋण आयन है तो उसका नामकरण करने के पश्चात लास्ट में अंत में आयन लगाते हैं। अगर संकुल धन आयन है, अगर संकुल धन आयन है तो वहाँ पे केंद्रीय धातु आयन का जब हम लोग नामकरण करेंगे तो वहाँ पे हमें एट लगाने की ज़रूरत नहीं है। कोबाल्ट है तो कोबाल्ट को ही लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे संकुल है, संकुल धनायन है तो संकुल धनायन हो चाहे संकुल ऋणायन हो, सबसे पहले लिगेंड को लिखेंगे। लिगेंड, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन, तो यहाँ पे ये संकुल धनायन है, ये धनायन वाला है तो यहाँ पे कोबाल्ट लिखेंगे। कोबाल्ट में क्या है, एल्ट एट नहीं लगाएंगे। उसके बाद इसकी जितनी ऑक्सीकरण संख्या होगी उसको लिखेंगे। ठीक, ऑक्सीकरण संख्या को रोमन अंक में, उसके पश्चात यहाँ पे हो जाएगा। धन आयन है तो यहाँ पे लास्ट में आयन करके नहीं लगाएंगे। ठीक, इतना समझ में आ गया। एक बार फिर से देखते हैं, एक बार फिर से जितना भी रूल को हमने पढ़ा है उसको फिर से देखते हैं। उपसहसंयोजी यौगिक का नामकरण हम लोग निम्न रूल के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। पहला है आयन का नामकरण, दूसरा संकुल धनायन और ऋणायन का नामकरण, तीसरा लिगेंड का नामकरण और चौथा है केंद्रीय धातु आयन का नामकरण। पहला है आयन का नामकरण। संकुल धन आयन हो चाहे संकुल ऋणायन हो, दोनों में ही धन आयन का नाम पहले लिखा जाएगा। यहाँ पे इस रूल से हमें ये पता चलता है कि सबसे पहले आपको संकुल, आपको ये पता करना है कि जो आप लिखे हो, जो यौगिक आपको दिया गया है वो कौन सा संकुल है, संकुल धनायन है या संकुल ऋणायन है, इसको पहले पता करना है। अगर संकुल धनायन हो चाहे संकुल ऋणायन हो, कोई भी संकुल हो, उसमें धनायन का नाम आपको पहले लिखना है। ये आपका संकुल धनायन है, है ना, तो संकुल धनायन में सबसे पहले धनायन को लिखना है। धनायन कौन सा है आपका, ये ये संकुल ही धनायन है, तो संकुल धनायन का नाम पहले, उसके बाद ये ऋणायन है। उसके पश्चात आपका संकुल ऋणायन यहाँ पे लिखा है, तो ये तो ऋणायन वाला भाग हो गया और ये हो गया आपका धनायन वाला भाग। तो धनायन वाला भाग को हम लोग पहले लिखेंगे, धनायन वाला भाग को पहले, उसके बाद पश्चात ऋणायन वाले भाग को लिखेंगे। इसमें भी पहले धन आयन वाला भाग कौन सा है, ये पूरा आपका धन आयन वाला भाग है, तो धन आयन वाला भाग को पहले संकुल धनायन लिखा है तो धन आयन वाला भाग पहले आएगा, उसके बाद ऋणायन वाला भाग आएगा। उसके पश्चात दूसरा रूल में संकुल धन आयन और संकुल ऋणायन का हमें नामकरण करना है। दूसरे रूल में क्या करना है, संकुल धन आयन संकुल ऋण का नामकरण करना है, है ना। तो यहाँ पे देखिए, संकुल धन आयन हो चाहे संकुल ऋण आयन हो, कोई भी संकुल हो, जैसे कि यहाँ पे कोई उदाहरण लिखते हैं, C O N H three six, उसके पश्चात सी एल थ्री है, है ना। तो सबसे पहले हमें ये पता कर लेना है पहला रूल के अकॉर्डिंग कि संकुल जो है आपका कौन सा संकुल है। तो हमें पता है क्लोरीन माइनस चार्ज रख रहा है, क्लोरीन माइनस चार्ज है, थ्री माइनस चार्ज रख रहा है, तो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे थ्री प्लस चार्ज आ जाएगा। मतलब जो आपका संकुल दिया है यहाँ पे, जो संकुल है वो कैसा है, धन आयन है, ठीक। तो पहले रूल में हमें संकुल पता कर लेना है कि संकुल धनायन वाला है कि ऋणायन वाला है। तो हमने पहले रूल में पता कर लिया संकुल धनायन है, संकुल ऋणायन है, ये पता कर लिया। उसके पश्चात क्या करना है, आयन का नामकरण। संकुल कोई सा भी हो, चाहे धनायन हो चाहे ऋणायन हो, धन आयन का नाम हम लोग पहले लिखेंगे। ये पूरा आपका धन आयन वाला भाग है तो धन आयन का नाम आपका पहले आएगा। उसके पश्चात किसका नाम आएगा, जो ऋणायन होगा उसका नाम आएगा, है ना। तो यहाँ पे यहाँ पे चाहे संकुल धनायन हो चाहे संकुल ऋणायन हो, यहाँ पे संकुल कौन सा है, धनायन है। तो यहाँ पे हम लोग लिगेंड का नाम पहले लिखेंगे। किसका नाम पहले लिखेंगे, लिगेंड का नाम। उसके पश्चात किसका नाम लिखेंगे, केंद्रीय धातु आयन का नाम। केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो उसमें उसकी ऑक्सीकरण संख्या भी जोड़नी पड़ेगी, चाहे दो है तीन है जितनी भी है उसकी ऑक्सीकरण संख्या लगानी पड़ेगी। उसके पश्चात हमें कोष्टक करके यहाँ पे ऋणायन का नाम लिखना पड़ेगा। यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, ऋणायन का नाम, ठीक। तो ये तो हो गया संकुल धनायन संकुल ऋणायन का नामकरण। संकुल जो भी हो, संकुल धनायन हो संकुल ऋणायन हो, उसमें लिगेंड का नाम पहले आता है, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का। यहाँ पे लिगेंड एन एच थ्री है तो एन एच थ्री का नाम पहले आएगा, उसके बाद कोबाल्ट का नाम आएगा। कोबाल्ट का जब हम लोग नामकरण करेंगे तो वहाँ पे हमें ऑक्सीकरण संख्या रोमन अंक में लिखना पड़ेगा। उसके पश्चात तीसरा रूल कौन सा है आपका, तीसरा रूल है आपका लिगेंड का नामकरण। तीसरा रूल है आपका लिगेंड का नामकरण। अगर आपका लिगेंड ऋणात्मक है तो वहाँ पे क्या लगाना है, ओ जोड़ देना है। अगर लिगेंड आपका ऋणात्मक है तो वहाँ पे क्या जोड़ देना है, ओ। जैसे कि सल्फर हो गया, नाइट्रोजन, ये सभी क्या है आपके ऋणात्मक लिगेंड है। तो यहाँ पे जैसे ही आपको दिख रहा है कि हाँ पता चल रहा है कि ये ऋणात्मक लिगेंड है, तो उसके नाम के बाद में क्या लगा देना है, ओ लगा देना है, ठीक। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे जितने भी लिगेंड है ये सभी ऋणात्मक है, एच टू माइनस, तो यहाँ पे हमें पता लग रहा है कि ये ऋणात्मक लिगेंड है, तो नाम के अंत में ओ लगा दे रहे हैं, सल्फेडो, देखो ओ लगा है। इमिड, इमिड नाम के अंत में ओ लगाएंगे क्योंकि ये ऋणात्मक लिगेंड है, ठीक। उसके पश्चात अगर आपका जो लिगेंड है वो हैलोजन ग्रुप का है, अगर आपका लिगेंड कौन से ग्रुप का है, हैलोजन ग्रुप का, तो वहाँ पे ओ ना लिख करके क्या लगाना है, ईडो। क्या लिखना है, ईडो लिखना है। जैसे कि फ्लोरीन, तो यहाँ पे हम लोग पहले देखे थे कि अगर लिगेंड ऋणात्मक है तो वहाँ पे ओ लगा देना है, तो इस कारण हमने यहाँ पे फ्लूरो लगा दिया है। तो लेकिन नया रूल हमें ये पता चला कि अगर ऋणा जो लिगेंड है वो हैलोजन ग्रुप का है तो वहाँ पे फ्लोरिडो ईडो जोड़ना है। क्या जोड़ना है? ईडो। यहाँ पे ब्रोमो लिखे हैं तो ब्रोमो ना होकर के क्या हो जाएगा? ब्रोमीडो, ईडो आ जाएगा, ठीक। तो हैलोजन ग्रुप का अगर लिगेंड को लिए हैं तो उसमें ईडो को जोड़ेंगे, नाम के अंत में क्या जोड़ेंगे? नाम के अंत में ईडो लगाएंगे, ठीक। अगर लिगेंड आपका उदासीन है, अगर लिगेंड कैसा है? उदासीन है, तो इसमें कोई सा भी चेंज हमें नहीं करना है। एन एच थ्री को एमीन ही लेंगे, एच टू ओ को एक्वा लिखेंगे, ठीक। देखो मतलब लिगेंड का अलग अलग नाम होता है। जब आप इस रूल को पढ़ोगे ना, यहाँ पे जो जो लिखा है उसको पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। यहाँ पे लिगेंड को हम लोग एन एच थ्री जो लिगेंड है उसको एमीन पढ़ते हैं, एच टू ओ को एक्वा पढ़ते हैं, सी ओ को कार्बोनिल पढ़ते हैं। तो यहाँ पे अगर आपका लिगेंड उदासीन है तो वहाँ पे कुछ अक्षर में कुछ चेंज नहीं करना है, ठीक। अगर आपका लिगेंड धनायन है, धनात्मक लिगेंड है, तब क्या करना है? अगर लिगेंड आपका धनायनिक है, धनायन वाला लिगेंड है, जैसे कि एन ओ प्लस आयन, तो यहाँ पे ई एम जोड़ेंगे। ला, नाम के अंत में क्या जोड़ेंगे? E M, nitrosylium. N O two plus charge है तो नाइट्रो, नाइट्रोनियम, ई एम लगाएंगे, ठीक। उसके पश्चात अगर लिगेंड आपका एक से अधिक प्रकार का है, एक से अधिक प्रकार का लिगेंड जुड़ा हुआ है किसी संकुल में, तो उस लिगेंड का नाम पहले लिखेंगे जो अंग्रेजी वर्णमाला के पहले आते हो। जैसे कि N H three, N H three को हम लोग एमिन पढ़ते हैं तो ए पहले आता है अंग्रेजी वर्णमाला में, तो ए को पहले लिखे हैं। उसके पश्चात यहाँ पे क्लोरो और नाइट्रो है, तो हमें पता है एन से पहले सी आता है, तो यहाँ पे क्लोरो को लिखे हैं, ठीक। तो लिगेंड अगर एक से अधिक प्रकार है तो हमें ये पता करना है कि कौन सा लिगेंड अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है, ठीक। उसके पश्चात अगर लिगेंड की संख्या एक से अधिक प्रकार है, एक ही प्रकार का लिगेंड, एक ही प्रकार का लिगेंड की संख्या अधिक है, पाँच है, छः है, सात है, एक से अधिक प्रकार का लिगेंड जो है अधिक संख्या में मौजूद है, तो वहाँ पे डाई, ट्राई, पेंटा, हेक्सा ऐसा करके हम लोग जोड़ेंगे। लिगेंड का नाम लिखने से पहले हम लोग क्या जोड़ेंगे? उस संख्या को लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपका एन एच थ्री फोर है, तो यहाँ पे हम लोग फोर मतलब टेट्रा एमिन लगाएंगे। उस संख्या को पहले लिखेंगे, उसके बाद लिगेंड का नाम लिखेंगे। अगर आपका एक ही प्रकार का लिगेंड संख्या में अधिक है, अगर आपका एक ही प्रकार का लिगेंड संख्या में अधिक है तो वो कितनी संख्या में है उसको पहले लिखेंगे, उसके बाद उस एमीन का नामकरण करेंगे, ठीक। उसके पश उसके पश्चात चौथा रूल है आपका केंद्रीय धातु आयन का नामकरण। केंद्रीय धातु आयन का नामकरण हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं। अगर आपका संकुल धन आयन है, अगर आपका संकुल धन आयन है तो इसका नामकरण संकुल ऋणायन के समान होगा, बस लास्ट में आयन नहीं जोड़ना है। मान लेते हैं अगर आपका संकुल क्या है, ऋणायन है। अगर आपका संकुल कैसा है, ऋणायनिक है, तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो केंद्रीय धातु आयन है उसका नाम लिखेंगे और नाम के अंत में, जैसे यहाँ पे इसका नाम क्या है, फेरस है, केंद्रीय धातु आयन क्या है आपका, फेरस, तो फेरस लिखेंगे और नाम के अंत में एट लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, फेरेट। ठीक, केंद्रीय धातु आयन का नाम, उसके बाद नाम के अंत में एट लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, फेरेट। उसके पश्चात उसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी है उसको लगाएंगे, तो ऑक्सीकरण संख्या मान लेते हैं यहाँ पे दो है तो दो लगा दिए। उसके पश्चात क्या करेंगे, अगर आपका संकुल ऋणायन है तो नाम के अंत में आयन जोड़ेंगे, इस तरीके से आयन। अगर आपका संकुल धन आयन है, अगर आपका संकुल कैसा है, धन आयन है, तो वहाँ पे क्या करेंगे, जो केंद्रीय धातु आयन है, केंद्रीय धातु आयन का नामकरण तभी करेंगे जब पहले लिगेंड का, देखो यहाँ पे संकुल धन आयन है, लिगेंड का नाम पहले, उसके बाद लिगेंड लिगेंड का नाम पहले, उसके बाद केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे। तो केंद्रीय धातु आयन यहाँ पे आपका कोबाल्ट है और यहाँ पे जो संकुल है वो धन आयनिक है, तो धन आयनिक है तो वहाँ पे आपको एट नहीं लगाना है, ठीक, वहाँ पे एट नहीं लगाना है, केवल केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे और उसकी ऑक्सीकरण संख्या को लिखेंगे और यहाँ पे आयन भी नहीं लिखेंगे। अब देखते हैं किस तरीके से यह रूल फॉलो होता है। अब यहाँ पे कोई क्वेश्चन देखते हैं, जैसे मान लेते हैं ये क्वेश्चन आपको दिया गया है, ठीक, सी एल थ्री। तो सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि ये कौन सा संकुल है। तो हमें पता है ये संकुल ऋणायन धन आयन है, क्योंकि यहाँ पे थ्री प्लस चार्ज है, क्लोरीन माइनस चार्ज रखता है तो ये थ्री प्लस चार्ज रखेगा। तो यहाँ पे जो संकुल है वो कैसा है आपका, धन आयनिक है। संकुल कैसा है, धन आयनिक है। तो सबसे पहले आपको धन आयन वाले भाग को लिखना है। किसको लिखना है, धन आयन वाले भाग को। तो ये पूरा जितना लिखा है ना, ये पूरा धन आयन वाला भाग ही है और ये वाला आपका ऋणायन वाला भाग है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पे लिगेंड का नाम लिखेंगे। लिगेंड कौन सा है, एमीन है। कौन सा लिगेंड जुड़ा है, एमीन, ठीक, एमीन है। संख्या कितनी है, छः है। तो क्या हो जाएगा, हेक्सा हेक्सा एमीन। देखो संकुल धन आयन है तो मैंने केंद्रीय धातु आयन के नामकरण में बताया था, अगर आपका संकुल धन आयन है तो वहाँ पे केंद्रीय धातु आयन के नाम के अंत में हमें कुछ नहीं लगाना है। अगर संकुल आपका ऋण आयन है तो केंद्रीय धातु आयन के नाम के अंत में आपको एट लगाना है। लेकिन ये कैसा संकुल है, धनायनिक संकुल है, तो यहाँ पे हमें कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो हेक्सा एमीन हमने लिखा यहाँ पे।
और यहाँ पे जो लिगेंड है वो आपका उदासीन है, इसी कारण हमने यहाँ पे एमीन को लिख दिया है, क्योंकि अगर आपका लिगेंड उदासीन है तो कुछ वहाँ पे चेंज नहीं करना है, ठीक। तो क्या हो जाएगा, हेक्सा एमीन। उसके पश्चात क्या है, कोबाल्ट है। उसके पश्चात क्या है, कोबाल्ट। कोबाल्ट की ऑक्सीकरण संख्या मान लेते हैं यहाँ पे तीन है, तो क्या हो जाएगी, ऑक्सीकरण संख्या तीन। इस तरीके से यहाँ पे आपका नाम हो जाएगा हेक्सा एमीन कोबाल्ट। सॉरी, यहाँ पे जो ऋणायन का नाम भूल गई थी मैं, तो यहाँ पे हो जाएगा hexa hexa ammine cobalt chloride, hexa ammine cobalt chloride, ठीक। उसके पश्चात और किसी का नामकरण देखते हैं यहाँ। उसके पश्चात है आपका के टू निकिल साइनाइड है और है, ठीक। तो अब आपको ये देखना है कि जो दिया है वो संकुल धनायन है, संकुल ऋणायन है। तो हमें पता है पोटेशियम प्लस चार्ज रखता है, तो यहाँ पे टू प्लस चार्ज आ जाएगा। तो यहाँ पे इस प्लस चार्ज को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू माइनस चार्ज आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन दिया है उसमें संकुल कैसा है आपका, संकुल ऋणायन है। संकुल क्या है, संकुल ऋणायन है, ठीक, संकुल ऋणायन है। तो मैंने सबसे पहले बताया था कि संकुल सॉरी संकुल धनायन हो चाहे संकुल ऋणायन हो, सबसे पहले किसका नाम लिखना है आपको, धनायन का। यहाँ पर भी हमने धनायन का नाम ही पहले लिखा था, ये धनायन था तो इसका नाम पहले लिखे थे। यहाँ पे धनायन कौन सा है, ये पोटेशियम, तो इसका नाम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे। अब आपको जो कोष्टक के बाहर में रहेगा उसकी संख्या बताने की ज़रूरत नहीं है। कोबाल्ट तो यहाँ पे एक ही था और यहाँ पे बड़ा वाला कोष्टक के बाहर में जो है लिखा है उसकी संख्या बताने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पोटेशियम, पोटेशियम हो जाएगा। उसके पश्चात क्या हो जाएगा, पोटेशियम लिख लिया हमने। उसके पश्चात ये संकुल धनायन है, तो इस संकुल के नामकरण में सबसे पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं, उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का। तो लिगेंड कौन सा है यहाँ पे, साइनाइड। साइनाइड क्या है, लिगेंड है। यहाँ पे जो साइनाइड लिखा है ये एक ऋणात्मक लिगेंड है, तो ऋणात्मक लिगेंड में हमें क्या लगाना है, ओ लगाना है। ऋणात्मक लिगेंड में क्या लगाना है, ओ, ठीक। तो लिगेंड का नामकरण लिखते हैं। अब यहाँ पे चार जुड़ा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेट्रा, टेट्रा साइनो, जो जितनी संख्या रहेगी उस संख्या का नाम पहले लिखेंगे। टेट्रा हो गया, उसके बाद साइनो हो गया, ठीक। ऋणात्मक लिगेंड है इसलिए ओ लगाए हैं, तो टेट्रा साइनो हो गया। उसके पश्चात क्या हो जाएगा, केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो पोटेशियम टेट्रासाइनो। केंद्रीय धातु आयन क्या सा है, निकिल है। तो निकिल के नामकरण में हम लोग क्या देखे थे, निकिल के नामकरण में ये देखे थे कि अगर आपका संकुल ऋण आयन है तो जब हम लोग अगर संकुल ऋण आयन है तो केंद्रीय धातु आयन का नामकरण करेंगे तो वहाँ पे केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे और साथ में वहाँ पे एट लगाएंगे। क्या लगाएंगे, एट। उसके पश्चात उसकी ऑक्सीकरण संख्या जो जितनी होगी उसको रोमन अंक में लिखेंगे। यहाँ पे निकिल की ऑक्सीकरण संख्या दो है तो इसी कारण यहाँ पे दो लिखे हैं। उसके पश्चात क्या करेंगे, यहाँ पे आयन लगाएंगे, ठीक। तो यहाँ पे देख लिया हमने पोटेशियम टेट्रासाइनोनिकलेट टू आयन। किस तरीके से, सबसे पहले हमने क्या किया है, जो संकुल है उसको पता किया है कि संकुल धनायन है कि संकुल ऋणायन है, ठीक, पता कर लिए। उसके पश्चात हमें पता है धनायन का नाम पहले लिखा जाएगा तो पोटेशियम का नाम पहले आ गया, पोटेशियम धनायन है तो धनायन को लिख लिए। उसके पश्चात ये संकुल है तो संकुल में लिगेंड का नाम पहले लिखते हैं, ये संकुल में लिगेंड का नाम पहले लिखेंगे तो इस कारण हमने टेट्रासाइनो लिख दिया। उसके पश्चात केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो यहाँ पे हमें निकिल ना लिख करके निकिलेट लिखे हैं। निकिलेट इसलिए लिए लिखे हैं क्योंकि यहाँ पे जो आपका संकुल है वो ऋणायन वाला है। अगर आपका संकुल ऋणायन है तो वहाँ पे केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो वहाँ पे एट लगाएंगे, तो निकिलेट लगा दिए। उसके पश्चात उसकी ऑक्सीकरण संख्या जितनी है वो लगा दिए। उसके पश्चात जो आयन है, जो उसके पश्चात अगर संकुल ऋणायन है तो वहाँ पे आयन जोड़ते हैं, ठीक। उसके पश्चात एक और उदाहरण देखते हैं हम लोग। ये हमारा तीसरा उदाहरण है, K two Z N O H four, ठीक। तो यहाँ पे देखो हमें सबसे पहले ये पता करना है कि ये कौन सा संकुल है। तो यहाँ पे प्लस चार्ज है, पोटेशियम प्लस चार्ज रखता है, तो यहाँ पे जो संकुल है ये दो प्लस चार्ज रखेगा तो ये दो माइनस चार्ज, मतलब संकुल कैसा है आपका, ऋण आयन है। संकुल कैसा है, ऋण आयन। चाहे संकुल ऋण आयन हो चाहे संकुल धन आयन हो, हमें किसका नाम पहले लिखना है, हमें जो धनात्मक होगा उसका नाम पहले लिखना है। तो हम इस किसका नाम पहले लिखेंगे, धनायन वाला का भाग, भाग का नाम पहले लिखेंगे। तो कोष्टक के बाहर में जो लिखा रहेगा उसकी संख्या हमें बताने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, पोटेशियम, क्या आ जाएगा, पोटेशियम। उसके पश्चात संकुल का नामकरण करेंगे तो संकुल में सबसे पहले किसका नाम, लिगेंड का नाम लिखेंगे। लिगेंड की संख्या चार है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेट्रा हो जाएगा।
ओ एच ग्रुप जुड़ा है ना, ओ एच ग्रुप जुड़ा है। ओ एच कौन, कौन सा लिगेंड है, धना ऋणात्मक लिगेंड है कि धनात्मक लिगेंड है? ओ एच एक, एक ओ एच जो है आपका ऋणात्मक लिगेंड है। ओ एच कैसा लिगेंड है, ऋणात्मक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाई हाइड्रॉक्सो, क्या हो जाएगा, हाइड्रॉक्सो। उसके पश्चात किसका नामकरण करेंगे, केंद्रीय धातु आयन का नाम करेंगे, है ना। तो अगर आपका संकुल ऋण आयन है, हमने देखा यहाँ पे संकुल ऋण आयन है, तो केंद्रीय धातु आयन का नाम लिखेंगे तो नाम के अंत में क्या जुड़ता है, एट जुड़ता है, नाम के अंत में एट। उसके पश्चात इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, दो है तो दो लिख देंगे। उसके पश्चात यहाँ पे क्या डालेंगे, आयन लगा देंगे, ठीक। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने इसका नामकरण लिखा है, potassium tetrahydroxo zincate two ion. तो इस तरीके से आप और जो उपसहसंयोजी यौगिक है उसका नामकरण कीजिएगा और अच्छे से इसको बनाइएगा।